आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, हमें यहाँ पे क्वेश्चन गिवन है, उत्प्रेरक को परिभाषित कीजिए। ठीक है, तो हमें यहाँ पे बताना है कि उत्प्रेरक क्या होता है। तो किसी अभिक्रिया की गति, किसी अभिक्रिया की गति बढ़ाने वाले पदार्थ को उत्प्रेरक कहते हैं। ठीक है, तथा इस प्रक्रिया को बर्जीलियस ने उत्प्रेरण का नाम दिया। ठीक है, मतलब कि ऐसे पदार्थ जो किसी अभिक्रिया की गति को बढ़ा देते हैं उत्प्रेरक कहलाते हैं, और जो ये क्रिया होती है वो क्या कहलाती है, वो उत्प्रेरण कहलाती है। यहाँ इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं कि उत्प्रेरक क्या होता है। तो एक रिएक्शन के हेल्प से हम देखते हैं एग्जाम्पल। मान लिया यहाँ पे हमारे पास KClO3 है, पोटेशियम क्लोरेट जिसे बोलते हैं। ठीक है, KClO3 की जब नॉर्मली रिएक्शन कराई जाती है तो क्या होता है, इसमें 360 डिग्री सेल्सियस पे इसे गर्म करते हैं तो हमें क्या मिलता है, KCl और ऑक्सीजन। यहाँ पे KClO3 के दो अणु होते हैं तो हमें क्या मिलता है, 2 KCl और 3O2। ठीक है, तो ये तो नॉर्मल रिएक्शन है, और ये कैसे होती है, मंद गति से होती है, धीमी होती है इसकी गति जब भी ये अभिक्रिया होती है। लेकिन वहीं अगर हम एग्जाम्पल में उत्प्रेरक ले लें अगर, ठीक है, तो क्या होगा यहाँ पे 2 KClO3 की रिएक्शन कैसे कराएँगे हम, इसमें हम MnO2 का चूर्ण मिला देंगे। ठीक है, तो 250 डिग्री सेल्सियस पे जब MnO2 का चूर्ण मिलाएँगे तो यहाँ हमें क्या प्राप्त होगा, 2 KCl, ठीक है, प्लस का 3O2। और ये रिएक्शन जो है ये कैसी होगी, ये तीव्र गति से होगी, ये अभिक्रिया तीव्र गति से होगी। ठीक है, तो यहाँ पे जो हमने उत्प्रेरक का यूज़ किया है वो उत्प्रेरक कौन सा है, MnO2। ठीक है, तो उत्प्रेरक के एग्जाम्पल में हमने यहाँ पे क्या लिख लिया, MnO2। ठीक है, और ये है एग्जाम्पल जिसमें हमें पता चल रहा है कि कहाँ पे मंद गति से अभिक्रिया हो रही है, कहाँ पे तीव्र गति से। तो यहाँ पे हमने MnO2 उत्प्रेरक का यूज़ किया है।
ठीक है तो ये है उत्प्रेरक की परिभाषा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।